Hello friends, welcome to home food recipes. आज हम बनाएंगे chorafali के साथ खाए जाने वाली उसकी तीखी चटनी। ये चटनी खाने में बहुत ही टेस्टी और स्पाइसी होती है। इस चटनी के बगैर chorafali को आप अधूरी कह सकते हैं। chorafali की इस चटनी के साथ अगर आप chorafali खाएंगे तो उसका स्वाद दुगना हो जाएगा। इसे बनाना बहुत ही आसान है, तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले इस बाउल में हम डेढ़ बड़े चम्मच जितना besan ऐड कर देंगे। अब इसमें हम तीन चम्मच जितना दही डालेंगे। दही मैंने यहाँ पे मीडियम खट्टा लिया है। अब इसमें हम एक चम्मच जितना नमक डालेंगे। वन फोर्थ टीस्पून जितना हल्दी पाउडर डालेंगे। अब मैंने यहाँ पे डेढ़ कप यानी कि तीन सौ एम एल जितना पानी लिया है, जिसमें से मैं अभी थोड़ा ही डालूंगी और इसे एक बार अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे। थोड़ा सा ब्लेंड हो जाए उसके बाद बाकी बचा भी सारा पानी मैं इसमें ऐड कर लूँगी और फिर से मैं इसे अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। ये मिक्सचर एकदम स्मूथ बनना चाहिए, इसमें कोई भी गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए। अब मैंने गैस पे एक पैन गरम करने रख दिया है, जिसमें हमने जो besan का गोल बनाया था वो ऐड कर देंगे। और अब हम इसे कलछे से कंटिन्यूस चलाते जाएंगे धीमी आंच पे, वरना हमने जो दही डाला था वो फट सकता है। और अभी एकदम पतला है तो हमें इसे जैसे जैसे कुक करेंगे वैसे वो गाढ़ा होता जाएगा। तो इसमें आठ से दस मिनट का वक्त लग जाएगा। आप देख सकते हैं कंटिन्यूस चलाते हुए मैंने इस मिक्सचर को आठ से दस मिनट धीमी आंच पे पकाया है। besan बिल्कुल भी कच्चा नहीं रहना चाहिए और धीमी आंच पे ही हमें इसे पकाना है। अब गैस बंद करके इसे टोटली ठंडा होने देंगे। अब हम एक चटनी बनाएंगे तो एक मिक्सर जार में हम वन फोर्थ कप जितने हरे धनिया ऐड कर देंगे। दो बड़े चम्मच जितना पुदीना डालेंगे। तीन से चार तीखी हरी मिर्च को मैंने बारीक काट लिया है, वो ऐड कर देंगे। वन फोर्थ टीस्पून जितनी काली मिर्च डालेंगे, दस से बारह काली मिर्च है ये। अब इसमें हम वन फोर्थ कप जितना पानी डालेंगे और इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। ये देखिए हमारी हरी चटनी रेडी है। हमें इसे एकदम बारीक पीसना है, इस तरह से स्मूथ हो जाना चाहिए। अब हमारी besan की कढ़ी भी अच्छे से ठंडी हो गई है। मैंने इसे इस बाउल में निकाल लिया था। अब हमने जो Green chutney बनाई थी वो इसमें ऐड कर देंगे। मैंने यहाँ पे सारी चटनी ऐड कर दी है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। फ्रेंड्स, हमारी chorafali chutney बनके तैयार है। मैंने इसे chorafali के साथ सर्व किया है और chorafali कैसे बनाते हैं उसका वीडियो मैं पहले ही चैनल पे अपलोड कर चुकी हूँ। इस वीडियो की लिंक मैं नीचे description बॉक्स में दे दूँगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपको मेरा यही वीडियो गुजराती में देखना हो तो उसकी भी मैंने लिंक नीचे description बॉक्स में दी हुई है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.